22 अप्रेल को पूर मोख्यमंत्री और कॉंग्रेस नेता कमल नात की बड़ी रैली होने जा रही है ये रैली 2023 के चुनावी शंकनाद का मद्द प्रदेश में आगाज भी माना जा रहा है आपको बता दें कि इसी दिन यानि की शुक्रवार को केंद्रिय ग्रही मंत्री अमिशा भी भोपाल पहुँच रहे हैं ऐसे में इसी दिन रैली करने को लेकर के भारती जनता पार्टी कॉंग्रेस पर तंज कस्तिवी दिखाई दे रही है दरसल जन आक्रोश रैली में कॉंग्रेस ने 40,000 की संक्या में भीड जुटाने का दावा किया है तो इसे भाज़पा ने हस्यासपत बता दिया बीजेपी ने कहा कि कॉंग्रेस का सबाब पंडाल ही 10,000 की शमता का है ऐसे में कमलनाथ के आने की खबर मिलते ही कॉंग्रेस में स्तीफे का दौर भी शुरू हो चुका है 22 अप्रेल को कमलनाथ की बीजेपी के खिलाप रैली है महगाई हटाओ के नारे के साथ मैं प्रदेश में होने जा रही जन आक्रोश रैली की रतलाम से शुरूआत करना भी हर किसी के लिए सोच से परे है सबाल उठ रहे हैं कि आखिर प्रदेश में कमलनाथ ने भारतीय जनतापार्टी के खिलाप जन आक्रोश रैली की शुरूआत के लिए रतलाम को ही क्यों चुना उधर कॉंग्रेस इन सवालों को धरकिनार करने में जो है लगी हुई है इस रैली को लेकर के शहर के अंबेडकर मैदान में तैयारियां जारी हैं पंडाल लगाए गए हैं रैली का मार्ग भी तै कर दिया गया है कॉंग्रेस इस रैली को लेकर के बड़े दावे ठोकती भी दिखाई दे रही है जिला कॉंग्रेस अद्यक्ष महंदर कटारिया का कहना है कि रैली के रास्ते में तकरीबन 40 मंच लगा करके पूर मोख्यमंतरी कमलनात का जो है स्वागत किया जाएगा वहीं सभा में भी 40,000 लोगों की भीड जुटाने का दावा हो रहा है इदर भारती जनता पार्टी इस पूरी जन आक्रोश रैली को दरसल हस्यासपत बता रही है बीजेपी के जिला महामंतरी प्रदीप अपाध्ध्याय का कहरा है कि कॉंग्रेस पूरी तरीके से ऐसे खत्म होती चली जा रही है जैसे गधे के सरसे सीम कमलनात की सभा में 40,000 की संख्या में लोगों के जुटाने का दावा भी जुटा है जिस पंडाल में सभा होने जा रही है दरसल वो है ही 8-10,000 लोगों के लिए यानि कि उसकी कपैसिटी से जादा कॉंग्रेस के नेता ये दावा ठोकते हुए दिखाई दे रहे हैं कि 10,000 की कपैसिटी वाले पंडाल में 40,000 लोगों की भीड आएगी भाजपा के खिलाब जन आक्रोष की तैयारी करने से पहले कमलनात अपने घर को सभाले उनके आने की खबर मिलते ही पार्टी में इस्तीफों का दौर शुरू हो चुका है एक कद्दावर महिला नेता जने कॉंग्रेस ने विधान सभा में उम्मीदबार भी नहीं चुना था उन्होंने सबसे पहले सभा से इस्तीफा दे दिया वहीं रतलाम से जन आक्रोश की शुरुआत को लेकर भाजपा का कहना है कि प्रदेश में ने कहीं जगे नहीं मिल रही है इसलिए रतलाम से शुरुआत कर रहे हैं बीजेपी का दावा है कि जन आकरोश रैली का जबाब देने के लिए भजपा का कारिकरता बूत इसतर तक तयार खड़ा है ऐसे मैं अब जब कमलनात की जन आक्रोश रैली पर सब की नजर होगी कि कॉंग्रेस की जन आक्रोश की शुरुगात कितनी प्रभावी होती है क्या जनता का समर्थन कॉंग्रेस को मिल पाएगा जैसे ही इधर कमलनाथ की तरफ से रोड मैप तैयार किया गया वहाँ पर जमसभाएं करने का दरसल आयूजन किया गया और दाबा ये ठोका जा रहा है कि 40,000 से लोग वहाँ पर पहुँचेंगे उधर कॉंग्रेस में बड़े पैमाने पर नेता तमाम दरसल रेजिनिशन देत काहिती उसको एक बार फिर से वहाँ पर चलाने में कायम हो जाएंगे और उधर भारती जनता पार्टी सीधे तौर पर कह रही है कि कॉंग्रेस का एक बार फिर से सफाया तैह है वहराल इस पूरे के पूरे प्रक्रार पर आपका जो भी पॉइंट आव व्यू है हमें कॉमे